नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम शुब राशी में आज है 31 मई और दिन है मंगलवार मैं हूँ आपके साथ आचार्य दीपा शर्मा और आप देख रही हैं जी उत्तर देश और उत्तरा खर्म चलिए अब शुरुआत कर लेते हैं राशी फल के और सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी की मेश राशी वालों के लिए आज आर्थी पक्ष मजबूत रहने वाला है प्रॉपर्टी डीलर को मुनाफ़ा हो सकता है आज बात करते हैं वरिशब राशी की कहीं पर आज आपका पैसा आटक सकता है तो थोड़ा सा ध्यान रखें पैसा किसी को ना दे पार्टनर्शिप करना भी आज आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा मंदिर में काले तिल दान करना आज आपके लिए बहुत स्रेश रहेगा मिथुन राशी आफिस में शत्रों से थोड़ा सावधान रहेगा आपके आसपास काम करने वालों से सावधान रहना है लंबी यात्रा पर जाने के योग बन रहे हैं आज सरसों का तेल आज दान करें करक राशी की बात कर लेते हैं सेहत के लिए समय बहुत अच्छा है लव पार्टनर को थोड़ा सा समय आज जरूर दीजिएगा जहां तक हो सके थोड़ा सा कम बोले सिंग राशी कोई नया बिजनस आज शुरू कर सकते हैं विदेश जाने के योग भी आज बहुत अच्छे बन रहे हैं आज आप मंदिर में अगर चीनी दान करेंगे तो दिन बहुत ही उत्तम रहेगा कन्या राशी आर्थिक स्थिती आज काफी मजबूत रहेगी पार्टनर की बात को आज हलके में बिल्कुल नहीं लेना है आज अगर आप गुरू द्वारे जाते हैं तो आज का दिन स्रेश रहेगा तुला राशी वालों की बात कर लेते हैं आज नया घर खरीदने का विचार बन सकता है साथ ही साथ विदेश से जुड़ी हुई कोई बहुत अच्छी खबर भी आज आज आपको मिलेगी आज क्या करना है आपको मम्मी पापा को लेकर मंदिर में जरू जाए और दर्शन कर कर लाएं व्रिश्चिक राशी वालों के लिए आज आफिस में कुछ बहुत अच्छा और पॉजिटिव हो सकता है जो स्टूडेंट है वो थोड़ा सा धहरे बना कर रखे थोड़ा सा पेशेंस रखें तो दिन अच्छा रहेगा आज आपको बड़े भाई को कुछ पैसे गिफ्ट के तोर पर देने हैं धनुराशी वालों के लिए आज बहुत अच्छा दिन है अच्छी नौकरी मिलने का काफी अच्छा समय है नव विवाहित जोड़े यानी नूली मैरेड के लिए ये समय बहुत अच्छा रहने वाला है लेकिन आज क्या करें तो दिन और अच काफी बढ़िया रहेगा आज अगर आप गाय को थोड़ा सा खाना किलाते कुछ भी खिलाईए तो दिन और भी चार चान लगा सकता है कुम राशी वालों के लिए आर्थिक स्थिती में सुधार आने वाला समय है और साथ ही साथ पार्टनर के साथ अच्छा समय भी आज बिताएंगे आज आप घर से किसी काम के लिए भी निकलते हैं तो दही खागर जरूर निकलिए मीन राशी आज मिला जुला दिन धेने वाला है जीवन परिवर्तित कुछ होगा यानि कि कुछ थोड़ा बहुत चेंजिस आज आपकी लाइफ में आ सकते हैं ध्यान रखेगा अगर आज गुड़ खाकर निकलते हैं घर से तो सारे काम जरूर बन जाएंगे और चलिए इता आज बारा राश्यों का राशी फल कल आपसे फिर मुलाकात होगी बारा राश्यों के राशी फल के साथ तब तक के लिए खुश रहिए स्वस्त रहिए जैमाता दी